हे दोस्तों, वेलकम टू एक्विस्टिव एजुकेशन। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि इंडिया का पहला cryptogamic गार्डन खुल चुका है Dehradun के अंदर। हम लोग देखेंगे आखिर ये किस तरह के गार्डन होते हैं और आखिर इंडिया में पहली बार ये जो गार्डन खुला है तो इसमें क्या ऐसे नए फीचर्स देखने को मिले हैं या फिर किन जीवों के लिए यहाँ पे किन organisms के लिए ये गार्डन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज की वीडियो में हम लोग सब कुछ डिस्कस करेंगे कि आखिर ये cryptogamic गार्डन क्या होता है और इंडिया में पहली बार जब Dehradun में खुला है तो यहाँ पे किस जगह पे और किन्होंने इसका आप कहते हैं इनाग्रेशन करा है, ये सब कुछ हम अपनी आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले बता दूं मैं आपको कि इंडिया का पहला cryptogamic गार्डन खुल गया है जिसमें आप मान सकते हैं यहाँ पे 50 स्पीसीज होंगी लिचिन्स की, फर्न्स की और फंगाई की, और इसे इनाग्रेटेड किया गया है उत्तराखंड की Dehradun district के अंदर संडे को। स्पेसिफिक जगह जगह के बारे में बात करें तो यहाँ पे चकराता टाउन आता है, वहाँ पे इस गार्डन को बनाया गया है। और यहाँ पे आप मान सकते हैं जो जिन्होंने इसका इनाग्रेशन करा था वो थे आपके सोशल एक्टिविस्ट अनूप नौटियाल। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि इस गार्डन के अंदर 50 स्पीसीज होंगी और ये जो गार्डन है ये Deoban चकराता जो कमांडिंग हाइट है आप कह सकते हैं 9000 फीट ऊपर वहाँ पे है, ऐसा कहा है वहाँ के चीफ कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट जो कि रिसर्चर हैं आप मान सकते हैं संजीव चतुर्वेदी जी ने। ओके, आगे बात करते हैं तो उन्होंने इस लोकेशन को चुनने के लिए जो रीज़न बताया वो ये था कि पहली बात तो ये जो रीज़न है गार्डन का ये 3 एकड़ में फैला हुआ है। दूसरी बात, Deoban जो जगह है वहाँ पे पॉल्यूशन बहुत ही कम है और वहाँ पे जो कंडीशन है वो मोस्ट कंडीशन है, जैसे कि उन स्पीसीज़ के लिए या फिर उन स्पीसीज़ की ग्रोथ के लिए वहाँ की कंडीशन बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं अनुकूल है। ओके, Deoban जो जगह है वो बेसिकली आप कह सकते हैं मजेस्टिक फॉरेस्ट है देवदार और ओक का, जहाँ पे आप मान सकते हैं cryptogamic स्पीसीज़ के लिए वो खुद ही एक नेचुरल हैबिटेट क्रिएट कर देता है। साथ ही साथ मैं आपको cryptogamic के बारे में बताऊं तो ये हिडन रिप्रोडक्शन होते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कई बार कुछ गार्डन या फिर आपके आसपास कुछ पार्क में अपने आप ही कुछ फ्लावर्स या कुछ ऐसी चीज़ें निकल जाती हैं जहाँ पे कोई भी आपने कह सकते हैं यहाँ पे कोई सीड की जरूरत नहीं पड़ी या फिर कोई आपने डाली नहीं लगाई या कुछ भी ऐसा नहीं हुआ, लेकिन वहाँ पे आप कह सकते हैं कुछ आपको ग्रीनरी सी दिख जाती है, तो वही आपके क्रिप्टोगैम होते हैं। ओके, तो उन्हीं चीज़ के लिए मतलब ऐसे आप कह सकते हैं organisms के लिए जो कि बिना सीड को आप कह सकते हैं रखे अपने आप उग जाते हैं, तो उन्हें हम लोग कहते हैं cryptogams. ओके, आगे बात करते हैं इनमें या फिर इस पार्क इस गार्डन के अंदर बेसिकली एल्गाई रखे जाएंगे। एल्गाई कह लीजिए या फिर इसे कह लीजिए आप लोग ब्रायोफाइट्स। ओके, लिचिन्स हो गए, फंस, फंगाई, ये काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं बेस्ट नोन ग्रुप हैं cryptogams के, और इन्हीं को आप कह सकते हैं यहाँ पे मॉइस्ट कंडीशन की ज़रूरत पड़ जाती है। इस गार्डन के अंदर आप लोग मान सकते हैं सबसे ज़्यादा जो प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म है वो आपका एल्गाई है, जो कि प्रीडोमिनेंटली एक्वेटिक और मरीन और फ्रेश वाटर दोनों में ही आप कह सकते हैं उग सकता है। आप लोगों ने भी देखा होगा एल्गाई नॉर्मली आप लोग कहीं पे अगर जाते हैं कहीं पार्क वगैरह में जहाँ पानी वानी आता होगा तो वहाँ आपको एल्गाई दिख जाता है।
आगे बात करते हैं ब्रायोफाइट्स के बारे में, तो ये सिंपलेस्ट और प्रिमिटिव लैंड प्लांट रहता है जो कि ऑक्यूपाई करता है आपका intermediate position between algae and यहाँ पे एक और वर्ड है जो कि आपके रहता है टेरिडोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स। ओके, लिचेंस एक कॉम्प्लेक्स लाइफ होती है, यहाँ पे सिम्बोलिटिक पैटर्नशिप होती है दो अलग अलग organisms के बीच। यहाँ पे एक फंगस हो जाता है, दूसरा आपका एल्गाई हो जाता है। और फंगस के बारे में बात करें तो ये लार्जेस्ट लिविंग ग्रुप होता है जो कि वस्कुलर प्लांट्स में से आता है। ओके, फंगाई जो है ये खुद का एक, इसका खुद का एक किंगडम है जो कि मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक organisms होते हैं। ओके, तो ये सारी बातें जो हैं यहाँ पे बताई गई हैं। वहाँ के जो भी, जिन्होंने भी वहाँ पे आप कह सकते हैं जो चीफ कमांडर है वहाँ के कंजर्वेटिव फॉरेस्ट ऑफिसर जो हैं, उन्होंने ये सारी बातें कही हैं। ओके दोस्तों, आई होप कि इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा कि आखिर इंडिया में जो पहला आप कह सकते हैं यहाँ पे cryptogamic गार्डन खुला है वो क्यों खुला है, क्या ज़रूरत थी, ये सारी बातें। होप कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।